हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बेहतर होंगे। फ्रेंड्स, आज के EVS के इस वीडियो में मैंने सीधे एनसीईआरटी से क्वेश्चन उठाए हैं, एनसीईआरटी बुक्स जो आपकी है उनसे क्वेश्चन लिए हैं। तो टॉप क्वेश्चन 10 लिए हैं, इसमें आप जितने क्वेश्चन सही करेंगे उसे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ेंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन कह रहा है निम्न में से जल के विषय में कौन सा सही नहीं है। इस नहीं को अंडरलाइन कर लीजिएगा, नहीं ही आपका इंपॉर्टेंट है इस क्वेश्चन में। पहला स्टेटमेंट कह रहा है कि जल एक सार्वभौमिक विलायक है, यानी वाटर क्या है दोस्तों, यूनिवर्सल सॉल्वेंट है। ये स्टेटमेंट आपका बिल्कुल ट्रू हो जाएगा। बी स्टेटमेंट क्या कह रहा है, इनमें विभिन्न पदार्थों को घोलने की क्षमता है। आप डेली लाइफ में देखते होंगे कि जल में विभिन्न पदार्थों को घोलने की क्षमता है, तो ये भी आपका स्टेटमेंट ट्रू हो जाएगा। अगला स्टेटमेंट है जल का घनत्व 100 डिग्री यानी 100 डिग्री सेल्सियस पर सर्वाधिक होता है। ये स्टेटमेंट आपका रॉन्ग हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों जल का जो घनत्व है वो कितने डिग्री सेल्सियस पर सर्वाधिक होता है, 4 डिग्री सेल्सियस पर। 100 डिग्री सेल्सियस तो उबलने का पॉइंट है ना, यानी 100 डिग्री सेल्सियस पर जल उबलता है, तो ये स्टेटमेंट आपका क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। डी स्टेटमेंट कह रहा पदार्थ की तीनों अवस्थाओं में जल विद्यमान होता है, बिल्कुल आपका करेक्ट स्टेटमेंट है। तो कह रहा कौन सा सही नहीं है, तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। इसमें आपका 3 वाला ऑप्शन जो है सी स्टेटमेंट सही है, 3 वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, केवल सी। बढ़ेंगे अगला क्वेश्चन लेंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने है दोस्तों, सारे क्वेश्चन एनसीईआरटी की बुक से उठाए गए हैं, ये भी आपका एनसीईआरटी में चैप्टर दिया गया उससे क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन कह रहा है, आर्यनाथ एक सपेरा है, जब वह अपना वाद्य यंत्र, अब सपेरों का वाद्य यंत्र कौन सा होता है दोस्तों, बीन होता है, बजाता है तो सांप उसकी ध्वनि पर अपना सिर इधर उधर घुमाता है। सांप के वाद्य यंत्र पर अनुक्रिया करने, रिएक्ट करने का कारण क्या है? आपका ए ऑप्शन कह रहा है बीन की मधुर गंध, बी ऑप्शन कह रहा है सांप का अपने बाहरी कानों द्वारा, कानों द्वारा बीन द्वारा उत्पन्न ध्वनि को सीधे सुन सकना। तो दोस्तों सांप के जब कान नहीं होते हैं तो ध्वनि को कैसे सुनेगा, ऑप्शन आपका ये रॉन्ग हो जाएगा। सी कह रहा है सांप की आंखों द्वारा बीन की गति का अनुसरण ना करना, ये भी आपका ऑप्शन गलत है। डी ऑप्शन कह रहा है बीन द्वारा उत्पन्न कंपनों का जमीन से होकर संचरण, ये आपका बिल्कुल राइट जवाब जाएगा। बढ़ेंगे अगला क्वेश्चन लेंगे। दोस्तों वीडियो को बारीकी से वॉच कीजिएगा, क्योंकि हो सकता है मैं आपको सही ऑप्शन के अलावा भी कई सारी चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं तो वो बताऊं। अगला दोस्तों आपका क्वेश्चन कह रहा है थीम यात्रा। अब देखिए यहाँ पे थीम से रिलेटेड आ गया क्वेश्चन, यात्रा, ये भी एक EVS में जो है आपकी 6 थीम्स होती है टोटल, ठीक है, और आपकी 4 सब थीम्स होती है, तो उनमें से एक ट्रैवल भी होती है यानी यात्रा। अब आपको 6 थीम्स के नाम कमेंट बॉक्स में बताने हैं तो क्वेश्चन कह रहा है, थीम यात्रा में बछेंद्री पाल के पर्वतारोहण के अनुभवों के वर्णन को सम्मिलित किया गया। एक थीम जो यात्रा करके चैप्टर है एनसीईआरटी में दिया गया है, उसमें बछेंद्री पाल के जो अनुभव हैं उनका वर्णन सम्मिलित किया गया है। अब बताइए इन्हें सम्मिलित करने के क्या कारण हो सकते हैं, क्यों ये शामिल किए गए। यहाँ पे देख लीजिएगा, जरा सा सही कर लीजिएगा, यहाँ की जगह यह कर लीजिएगा। यह अध्याय लिंग रूढ़िबद्धता के प्रति चुनौती है, यानी जो दोस्तों ऐसी बातें होती हैं जैसे ये काम कोई स्त्री नहीं कर सकती है, वुमेन नहीं कर सकती है, ये सिर्फ मैन कर सकते हैं। यानी जैसे इनके क्या हुआ, इनके जो भाई थे, बड़े भाई थे, उनसे जब इन्होंने इस बारे में पूछा पर्वतारोहण के बारे में, इन्होंने कहा कि मैं चढ़ना चाहती हूँ, माउंट एवरेस्ट चढ़ना चाहती हूँ, तो उन्होंने इन्हें क्या किया, मना कर दिया। जबकि इनके छोटे भाई ने जब उनसे पूछा अपने बड़े भाई से, तो उन्होंने उसको कह दिया हाँ तू कर ले, तू कर लेगा, ठीक है। तो ऐसा होता है कि कई सारी चीज़ें होती हैं जो हमारे समाज में लोग सोचते हैं कि स्त्रियां नहीं कर सकती, वुमेन्स नहीं कर सकती हैं, तो उसके प्रति ये क्या है दोस्तों, ये चुनौती है, ठीक है। बी कह रहा है यह अध्याय पर्वतों की ऊंची चोटियों को मापने में आई चुनौतियों का वर्णन करता, बिल्कुल सही है, क्योंकि जो इस चैप्टर में क्या है, पर्वतों की ऊंची चोटियां मापने में जो चुनौतियां आई हैं, जो कठिनाई आई हैं, उनका वर्णन करता है, बिल्कुल सही चीज़ है। आपका सी स्टेटमेंट कह रहा है यह अध्याय सामूहिक कार्य के महत्व की व्याख्या करता है, टीम वर्क की व्याख्या करता है, बिना टीम वर्क के कोई चीज़, कोई भी कार्य संभव नहीं है, तो ये भी आपका स्टेटमेंट क्या होगा, ट्रू हो जाएगा। डी स्टेटमेंट दोस्तों है यह कार्य एक अनुकरणीय आदर्श को प्रस्तुत करता है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। कैसे? क्योंकि जब इस चैप्टर को छोटे बच्चे या बच्चियां पढ़ेंगी तो उन्हें भी लगेगा अरे बछेंद्री पाल जी ने ये कर लिया था तो मैं भी ये कर सकती हूँ, तो ये एक क्या होगा, ये एक अनुकरणीय आदर्श को प्रस्तुत करेगा, यानी बच्चे इनको अपना आइडल मानेंगे और जो इन्होंने किया है उसके प्रति क्या होंगे, प्रेरित होंगे। तो डी ऑप्शन भी आपका करेक्ट हो जाएगा। तो कह रहा है क्या कारण हो सकते हैं दोस्तों, ए बी सी और डी सारे सही हैं, इसमें आपका ऑप्शन फर्स्ट राइट हो जाएगा, ए बी सी और डी, ठीक है। बढ़ेंगे अगला दोस्तों लेंगे, अगला क्वेश्चन क्या है, अगला दोस्तों क्वेश्चन आपका फोर्थ नंबर है। फोर्थ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक प्राणी उद्यान में जाने पर, अगर दोस्तों ये आपकी तेईस नंबर चौबीस नंबर की क्लास है, तेईस क्लासेस पहले से EVS की पड़ी हुई है, तो अगर आप सारी EVS की क्लास देख लेते हैं चैनल पर जाकर के, तो मैं मानता हूं कि आपके 25 नंबर 30 में कहीं नहीं गए हैं, पक्के पक्के यहीं से आएंगे। ये बात लिख के रख लीजिएगा, ये मैं दावे के साथ बोल रहा हूँ। तो दोस्तों ये बहुत ज़रूरी है कि आप बहुत सटीक तैयारी करें और एनसीईआरटी बेस्ड ही तैयारी करें। तो दोस्तों क्वेश्चन आपका कह रहा है एक प्राणी उद्यान में जाने पर पर्यावरण अध्ययन यानी EVS की टीचर ने अपने विद्यार्थियों से प्राणी उद्यान के जानवरों की खाने की आदतों, उनके देश बाहरी लक्षणों जैसे आकार, रंग या बाल इत्यादि खोजने के लिए कहा। इस एक्टिविटी के द्वारा वह किन प्रक्रिया कौशलों को विकसित कर रही हैं? ऑप्शन ए है अवलोकन, प्रश्न पूछना, संवाद प्रयोग करना। तो अवलोकन दोस्तों क्या हो जाएगा, जब बच्चे जाएंगे प्राणी उद्यान में तो चीज़ों को ऑब्जर्व करेंगे, देखेंगे, ऑब्जर्वेशन करेंगे, बिल्कुल सही बात है। प्रश्न पूछना, प्रश्न भी एक दूसरे से पूछेंगे, अपनी टीचर से पूछेंगे, ये भी बात सही है। संवाद करना, संवाद तो होगा ही, कोई मौन धारण करके थोड़ी जाएगा, तो ये भी आपका राइट हो जाएगा। प्रयोग करना, ये आपका गलत हो जाएगा। प्रयोग किस पे करेंगे, एक्सपेरिमेंट नहीं करना है, ये आपका ऑप्शन गलत हो गया इस प्रयोग करना की वजह से। दोस्तों अगला ऑप्शन कह रहा प्रश्न पूछना, बिल्कुल सही बात। वर्गीकरण आपका मापन किस किस चीज का होगा, तो ये भी आपका ऑप्शन गलत हो जाएगा। अगला क्या है, अगला कह रहा अवलोकन, बिल्कुल सही, ऑब्जर्वेशन, क्वेश्चनिंग भी करेंगे भाई, एक दूसरे से प्रश्न भी पूछेंगे। संवेदनशीलता यानी जानवरों के प्रति सेंसिटिव भी होंगे। कई सारे बच्चे क्या होता है कि जानवर जैसे होते हैं तो जानवरों को बड़े प्यार से उस पर हाथ फेरते हैं या उसे गोद में उठाते हैं, तो ये सारी चीज़ें क्या है दोस्तों, बच्चों की सेंसिटिविटी को बढ़ावा देती है, बच्चा जानवरों के प्रति संवेदनशील बनता है, तो ये भी बात बिल्कुल सही है और संवाद भी होगा। यही वाला आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा दोस्तों, करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन सी। बढ़ेंगे अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन है नीचे दिए गए किस रोग के प्रकरण में डॉक्टर रोगियों को गुड़, आंवला और हरी पत्तियों वाली सब्जियां खाने की सलाह देते हैं। तो दोस्तों गुड़ की बात आई है, यहां से जान लीजिएगा, गुड़ की बात आई है तो गुड़ में खून ज़्यादा होता है, ठीक है, ऐसा कहा जाता है कि गुड़ में खून ज़्यादा होता है। अब खून की बात आ गई तो क्या हो जाएगा दोस्तों, इसमें मियादी बुखार तो होगा नहीं, चिकनगुनिया नहीं होगा, डेंगू नहीं होगा। चिकनगुनिया और डेंगू किससे फैलते हैं, मच्छर से फैलने वाले रोग है, एडीज एजिप्टी द्वारा, ठीक है, वो इस रोग की वाहक होती है। तो आपका सी और डी और ए हो नहीं सकता, तो एनीमिया हो जाएगा। एनीमिया अगर हो जाता दोस्तों तो काहे की कमी हो जाती, किस तत्व की, आयरन की कमी हो जाती है, और उसे पूरा करने के लिए डॉक्टर क्या करते हैं, गुड़, आंवला और हरी पत्तियों वाली सब्जी खाने को कहते हैं। ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। बढ़ेंगे अगला क्वेश्चन लेंगे, शानदार क्वेश्चन, बहुत बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। ट्रेन टिकट पर पीएनआर क्या दर्शाता है? अब आप यहां से कई सारे लोग कंफ्यूज रहते हैं। पहला आपका है यात्री संख्या रिकॉर्ड यानी पैसेंजर नंबर रिकॉर्ड, या आपका यात्री का नाम रिकॉर्ड, पैसेंजर नेम रिकॉर्ड, या आपका पर्सनल नेम रिकॉर्ड। ये तो आपके नीचे के दो रॉन्ग हो जाएंगे। पहले और दूसरे में बड़ा कंट्रोवर्सी रहती है कौन सा सही है। तो दोस्तों नाम अगर फुल फॉर्म पूछता है पीएनआर की, ध्यान से सुनिएगा, अगर पीएनआर की फुल फॉर्म पूछता है तो ये सही हो जाएगा पैसेंजर नेम रिकॉर्ड। लेकिन जो ट्रेन टिकट पर पीएनआर दर्शाता है वो क्या दर्शाता है, आपका पैसेंजर नंबर रिकॉर्ड दर्शाता है। कई जगह मैंने देखा कि सेकंड वाला ऑप्शन सही कर दिया गया। ये आपका क्या है दोस्तों, ये फुल फॉर्म है पी आर, पीएनआर की, और ये क्या है, ये जो टिकट पर दर्शाता है वो पैसेंजर नंबर रिकॉर्ड दर्शाता है, याद रखिएगा, ठीक है। पहला वाला ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। हर रात 9 बजे आपकी शानदार क्लास होती है, ईवीएस और मैथ की भी क्लास प्रोवाइड करवाते हैं।
तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि मैं वीडियो अपलोड करूं और आपके पास नोटिफिकेशन तुरंत जाए। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन दोस्तों कह रहा है, कक्षा पांच की पाठ्यपुस्तक में छपे गोलकोंडा किले के मानचित्र में एक सेंटीमीटर जमीन, ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। एक सेंटीमीटर जमीन पर 110 मीटर की दूरी को दर्शाता है, यानी मैप है, मैप पे जो एक सेंटीमीटर की दूरी है वो 110 मीटर की दूरी को दर्शाती है। अब ऐसा तो है नहीं 110 मीटर का या किलोमीटर में दूरी दर्शाती है तो किलोमीटर का एक मैप लाएं, ठीक है, तो ऐसा तो हो नहीं सकता। तो एक सेंटीमीटर जो है जमीन 110 मीटर की दूरी को दर्शाता है। इस मानचित्र में फतेह दरवाजे से पटनचेरू दरवाजे की दूरी 15.4 सेंटीमीटर है। जमीन पर इन दोनों दरवाजों के बीच की दूरी कम से कम क्या होगी? तो एक सेंटीमीटर दोस्तों 110 मीटर को दर्शाता है, ठीक है। अब मैप पर क्या दूरी दी गई? 15.4 सेंटीमीटर। तो अब देखेंगे भैया क्या कह रहा है, एक सेंटीमीटर बराबर इतना, तो इसे 15.4 से कर दें क्या, सीधे सीधे आप मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका कितना आ जाएगा, सोलह सौ चौरानवे आ जाएगा, ठीक है, सोलह सौ चौरानवे आ जाएगा। करके देख लीजिएगा। यहाँ से अगर मैं हटाऊं, पॉइंट हटाऊं तो नीचे जीरो बढ़ेगा यानी दस बढ़ेगा, ये और ये आपका कैंसिल हो जाएगा। ग्यारह चौक चौवालीस के चार हासिल आपका चार, ग्यारह पच्चीस पचपन और चार उनसठ के नौ हासिल पाँच, ग्यारह एकम ग्यारह पाँच सोलह, बिल्कुल सही है आपका। और फिर कहता है इसमें आंसर तो आपके सारे किलोमीटर में आ रहे हैं और ये काहे में आया दोस्तों, मीटर में आया। अब मीटर में आया है तो इससे किलोमीटर में चेंज करने के लिए क्या करेंगे, एक हज़ार से डिवाइड करेंगे। एक हज़ार से डिवाइड करने मत लग जाना कहीं बैठ जाना और एक घंटे करना। क्या है दोस्तों, तीन जीरो हैं तो तीन डिजिट पहले हम सीधे तीन डिजिट पहले डेसिमल लगा देंगे और 1.694 किलोमीटर हो जाएगा। ये आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, बिल्कुल सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बढ़ेंगे अगला देखेंगे क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, जल थीम से संबंधित। अब देखिए एक थीम ईवीएस की क्या होती है, जल भी होती है। जल थीम से संबंधित सामाजिक सांस्कृतिक मुद्दों को प्रभावी ढंग से किस प्रकार सीखा जा सकता है, भूमिका निर्वाह द्वारा यानी रोल प्ले करके चीज़ों को अच्छे से सीखा जा सकता है। ये बात बिल्कुल सही है, किसी भी चीज़ का अगर रोल प्ले किया जाए तो बहुत बेहतर ढंग से सीखा जा सकता है। अगला कह रहा है दोस्तों, विद्यार्थियों के बीच वास्तविक संवाद के द्वारा, ये भी आपका बिल्कुल सही है। क्षेत्र भ्रमण द्वारा वेरी वेरी मोस्ट और सबसे परफेक्ट जो सीखने की विधि है वो क्या है दोस्तों, क्षेत्र भ्रमण विधि है, ये याद रखिएगा। सी ऑप्शन आपका ये भी करेक्ट है, सी स्टेटमेंट। क्या प्रदर्शन और गृह कार्य, गृह कार्य बेकार की बात है, ईवीएस में जो सीटेट के अंदर है वो गृह कार्य बेकार की बात हो जाती है। तो ए बी सी क्या रहा है, सीखा जा सकता है, A B C option first वाला करेक्ट हो जाएगा, ए बी सी स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन लेंगे, शानदार क्वेश्चन दोस्तों, कॉलम फर्स्ट को कॉलम सेकंड के साथ सुमेलित करना है।
इधर दिए गए हैं जीव और इधर दी गई है उनकी विशेषताएं। अब उल्लू क्या है दोस्तों, उल्लू क्या है, इसमें से देखिएगा क्या कह रहा है, उल्लू किसके साथ जाएगा। उल्लू वो दोस्तों पक्षी है जिसकी आंखें सामने की ओर होती हैं। इसकी आंखें क्या होती हैं, सामने की ओर होती हैं, ये याद रखिएगा। बी कह रहा है रेशम कीट। रेशम कीट एनसीईआरटी में दोस्तों दिया गया कि अपनी मादा को उसकी गंध से कई किलोमीटर की दूरी से पहचान लेता है। अब ये क्वालिटी देखिए, रेशम का कीट छोटा सा और कई किलोमीटर की दूरी से भी अपनी मादा को पहचान लेता है। ये आपका बी हो जाएगा, बी जाएगा थर्ड के साथ। बाज दोस्तों एनसीईआरटी में दिया गया चील, गिद्ध और बाज, ये हमसे चार गुनी दूरी अधिक देखते, चार गुनी अधिक दूरी तक हम लोग अगर चार किलोमीटर देखेंगे तो यूं कहें ये सोलह किलोमीटर देख लेंगे बाज वाज जो है आपके बाज चील गिद्ध। तो सी जाएगा फर्स्ट के साथ। स्लॉथ, अब ये क्या है दोस्तों, ये भैया एक ऐसे जीव हैं जो सत्रह घंटे लगभग वृक्ष की शाखा पर उल्टे लटक कर सोते हैं, उल्टे लटक कर सो रहे हैं और ये अपने पूरे जीवन काल में सिर्फ चौदह ही पेड़ बदलते हैं, बाकी इनके चौदह पेड़ में इनका कांड खत्म हो जाता है, पूरी इनकी लाइफ खत्म हो जाती। एनसीईआरटी में टॉपिक दिया गया है, ठीक है। तो सारी चीजें वैसे एनसीईआरटी से ही हैं। तो आपका ए किसके साथ जा रहा है दोस्तों, ए आपका थर्ड के साथ जा रहा है, तो ये भी आपका ए थर्ड, ये भी ए थर्ड, ये भी, तो ये ऐसे ही कैंसिल हो गया। बी आपका थर्ड के साथ, ए आपका थर्ड के साथ, बी सॉरी आपका फोर्थ के साथ जा रहा है, तो इसमें बी फोर्थ के साथ जा रहा है, तो ये भी आपका कैंसिल हो गया। बी फोर्थ के साथ किसमें जा रहा है, ये इसमें जा रहा है बी फोर्थ के साथ, सी फर्स्ट के साथ जा रहा है और डी आपका सेकंड के साथ जा रहा है। ऑप्शन फिलहाल आपका कौन सा राइट हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला बढ़ेंगे दोस्तों, अगला क्वेश्चन आज के इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है और अब बताइएगा आपने टेन में से कितने क्वेश्चन सही किए हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों दस नंबर, प्राथमिक स्तर पर यानी प्राइमरी लेवल पर ईवीएस सीखने के लिए वास्तविक चुनौती। मैं कुछ आपको वर्ड बताता हूं, कई वीडियो में आपने बताया भी है कि कुछ चीज़ें सीटेट में निगेटिव होती, परिभाषाएं आ जाए निगेटिव, ये आपका ऑप्शन रॉन्ग हो गया। रटना आ जाए, एनसीएफ 2005 रोड सिस्टम से एजुकेशन को फ्री करता है, तो ये भी आपका क्या हो जाएगा, निगेटिव हो जाएगा। अवधारणाओं का विवरण, विवरण भी निगेटिव शब्द है, तो ये क्या हो जाएंगे, ये आपके सारे गलत हो जाएंगे। आपका सही जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, विद्यार्थियों के लिए खुद को व्यक्त करने के अवसर जो है वो वास्तविक चुनौती है ईवीएस सीखने की प्राथमिक स्तर पर। तो D option is right option. तो आज के वीडियो में दोस्तों फिलहाल इतना ही, मिलते हैं कल फिर रात नौ बजे नए टॉपिक के साथ, नई क्लास के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।